तो हमने देखा कि इन अंतर का बहियों पर क्या प्रभवव पढ़ता है, किस प्रकार प्रभावित होती है, अब अगर हम बात करें कि वास्तों में बैंक समाधान विवरन बनाने की विधी क्या है, किस प्रकार बनाया जाता है. तो देखा जाए तो वास्तों में बैंक समाधान विवरन पास्बुक के शेश के आधार पर भी बनाया जा सकता है और रोकर पुस्तक के शेश के आधार पर भी बनाया जा सकता है तो हम पास्बुक का शेश ग्याद कर लेते हैं यहां पर हमको इन चार नियमों को ध्यान में रखना है कि शेश कौन सा है रोकडबही का डेबिट शेश है कि रोकडबही का क्रेडिट शेश है पास्बुक का डेबिट शेश है यह पास्बुक का क्रेडिट शेश है और इन नि चाहें वो रोकर भाई का डेबिट शेश हो या क्रेडिट शेश या पिर पासबुक का डेबिट शेश हो या क्रेडिट शेश. हालां कि जोड़ घटाने के जो नियम है वो बदलेंगे. ने किण प्रारूप चारो ही कंडिशन में सेम रहेगा. आए इसके प्रारूप पर एक नज़र डालें हमने देखा कि किस प्रकार रोकड वही के डेबिट शेश के आधार पर जब हम बैंक समाधान विवरन बनाते हैं तो वहाँ पर जोड और घटाओ के जो नियम होते हैं वो सारे के सारे नियम पलट जाते हैं तब जब कि हम रोकड वही के क्रेडिट शेश के आधार पर बैंक समाधान विवरन बनाते हैं एक विशेश बात आपने और गौर की होगी कि जब हम पास्बुक के डेबिट शेश के आधार पर बैंक समाधान विवरन बनाते हैं तो इन चार कंडिशन में हमको क्रियात्मक प्रश्णों को हल करना है जबकि रोकड वही का डेबिट शेश हो दूसरा जब रोकड वही का क्रेडिट शेश हो तीसरा जब पास्बुक का डेबिट शेश हो और चौथा जबकि पास्बुक का क्रेडिट शेश हो तो आए सबसे बेल हम देखते हैं वो कंडिशन जबकि रोकड बही के डेबिट शेश के आधार पर बैंक समधान विवरंट तयार करना हो रोकड बही के शेश के आधार पर जबकि रोकड बही डेबिट शेश प्रस्तुत करता हो बैंक समाधान विवरंट पत्र का प्रारूप इस प्रकार होगा रोकड बही के बैंक कॉलम का डेबिट शेश फाइनल अमाउंट कॉलम में लिखा जाएगा और उसमें जोडने वाली मदे होंगी पहला निर्गमित किये गये चेक जो भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुए चेक इसूट बट नॉट प्रेजेंट पॉपेमेंट दूसरा बैंक द्वारा दिया गया ब्याज इंट्रेस अलाउट बाइद बैंक तीसरा बैंक द्वारा संग्रहित विनियोग पर ब्याज लाभांश विपत्रिकी राशी इंट्रेस्ट और इंवेस्मेंट डिविदेंट अमाउंट ओफ बिल्स कलेक्टेट बाइद बैंक चौथा ग्रांको द्वारा हमारे खाते में सीधे बैंक में जमा राशी डारेक्ट डिपोजिटेट बाइवर कस्टमर इंटो बैंक इन अवर अकाउंट इसके अंतरगत घटाने वाली मदे इस प्रकार होंगी पाच्वा बैंक में जमा चेक जो संग्रहित नहीं हुए चेक डिपोजिटेट बाइट अट कलेक्टेट एंट च्छटवा बैंक वे कमिशन बैंक अधिविकर्ष पर ब्याज बैंक द्वारा लगाया गया साथवा बैंक द्वारा हमारे ग्रहकों को सीधे के गए भुकतान डारेक्ट प्रेमिन्ट मेड बाइड बैंक आटवा बैंक में जमा किये गए ऐसे चेक जो अनादरित हुए चेक डिपोजिटेट इंटू बैंक अडिजॉर्णर प्लस माइनस करने के बाद जो फाइनल आंसर आएगा उसे हम कहेंगे पासबुप के अनुसाय क्रेडिट शेष बैलन्स एस पर पासबुप क्रेडिट इस प्रकार जब हम रोकड बही के डेबिट शेष के आधार पर बैंक समाधान विवरंड बनाते हैं तो किन-किन बिंदूओं को जोड़ा जाता है और किन-किन बिंदूओं को घटाया जाता है ठीक इसी प्रकार जब रोकड बही के डेडिट शेष के आधार पर बैंक समाधान विवरंड बनाया जाएगा तो जिन बिंदूओं को जिन मदों को हमने यहाँ पर जोड़ा था उनको अब हम घटा देंगे और जिन मदों को हमने घटाया था उनको हम जोड देंगे इसी प्रकार पास्बुक के शेष के आधार पर भी बैंक समाधान विवरंड बनाया जा सकता है आए देखते हैं जबकि पास्बुक के क्रेडिट शेष के आधार पर बैंक समाधान विवरंड बनाना हो तो प्लस और माइनस के कौन कौन से रूल फॉलो करेंगे पास्बुक के शेष के आधार पर बैंक समधान विवरेंड पत्र का प्रारूप जबकि पास्बुक का क्रेडिट शेष हो इस प्रारूप में सबसे पहले फाइनल एमॉंट कॉलम में पास्बुक के अनुसार समा कलन शेष यानि की क्रेडिट शेष लिखेंगे क्रेडिट बैलेंस एस पर पास्टू इसमें जोडने वाली मदें होंगी पहला बैंक में जमा चेक जो संग्रहित नहीं हुए चेक डिपोजिट बट नोट एट कलेक्टेड एंड क्रेडिटेड दूसरा बैंक वे कमिशन बैंक अधिविकर पर ब्याज बैंक द्वारा लगाया गया बैंक एक्सपेंसे कमिशन इंटरेस्ट और ओर्डरॉप चार्ज बाइद बैंक तीसरा बैंक द्वारा हमारे ग्रांगों को सीधे किये गए भुकतान डारेक्ट पेमिंट मेट बाइद बैंक चौथा बैंक में जमा किये गए चेक जो अनादरित हुए चेक डिपोजिटेट इन्टो बैंक एंड डिजॉनर इसके अंतरगत घटाई जाने वाली मदे होंगी पहला निर्गमित किये गए चेक जो भुकतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुए चेक एशुट बट नॉट प्रेजेंट पॉर पेमिंट दूसरा बैंक द्वारा दिया गया ब्याज इंट्रेस अलाउट बाइद बैंक इसके अंतरगत प्लस माइनस करने के बाद जो फाइनल आंसर आएगा उसे हम लिखेंगे पास्बुक के अनुसार डेबिट शेश या अधिविकर शेश आपने देखा कि किस प्रेकार जब हम पास्बुक के क्रेडिट शेश के आधार पर बैंक समाधान विवरंट बनाते हैं तो किन-किन मदों को हम जोडते हैं और किन मदों को हम घटाते हैं वास्तों में ये उस condition में होता है जब passbook का credit share हो लेकिन अगर हमको passbook के debit share के आधार पर bank समाधान विवरन बनाना हो तो उस condition में अभी हमने credit share में जिन जिन मदों को जोड़ा था उनको हम घटा देंगे और जिन मदों को हमने घटाया था उनको हम जोड़ देंगे यहां पर एक ध्यान देनी योगे जो बात है वो ये है कि कई बार इसके नियमों के आधार पर भी हम पास्बुक और रोकर पुस्तक के शेश के आधार पर बैंक समाधान विवरंड तयार कर सकते हैं हाला कि प्लस और माइनस के जो रूल है जो कंसप्ट है उनको हम फॉलो करें तो और आसानी से हमको बैंक समाधान विवरंड बनाया जा सकता है लेकिन अगर हम इन नियमों को समझ ले तो हम और आसानी से बैंक समाधान विवरंट बना सकते हैं बैंक समाधान विवरंट पत्रे बराने के नियम धन एवं रिंट प्लस या माइनस के आधार पर इस प्रकार है काटे गये चेक जो भुकतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुए चेक issued but not presented for payment रोकड बही का debit share होने पर प्लस पास बुक का credit share होने पर माइनस रोकड बही का अधिविकर्ष होने पर माइनस और पास बुक का अधिविकर्ष होने पर प्लस होगा संग्रा के लिए भेजे गये चेक इत्यादी जिसका भुकतान बैंक से प्राप्त नहीं हुआ चेक एक्सेप्टर पेट इन्टु बैंक but not collected रोकड बही का debit share होने पर माइनस पास बुक का credit share होने पर प्लस रोकड बही का अधिविकर्ष होने पर प्लस और पास बुक का अधिविकर्ष होने पर माइनस होगा बैंक द्वारा दिया गया ब्याद जिसके रोकड बही में प्रविष्टी नहीं हुई इंटरेस्ट अलाउट बाइ बैंक but not entered in cash book रोकड बही का debit share होने पर प्लस पास बुक का credit share होने पर माइनस रोकड बही का अधिविकर्ष होने पर माइनस और पास बुक का अधिविकर्ष होने पर प्लस होगा बैंक द्वारा लगाये गया वे जिनकी प्रविष्टी रोकड बही में नहीं हुई पास बुक का अधिविकर्ष होने पर माइनस होगा चेक इत्यादी जो संग्रा के लिए बैंक भेजे गया और बैंक ने इन्हें क्रेडिट यानि समकलन कर दिया किन्तु रोकड बही में इनकी प्रविष्टी छोट गई हुँ चेक एक्सेप्टर पेड इन्टु बैंक फोर कलेक्शन और क्रेडिटेट बाइब बैंक बट ओमिटेट तो बी इंटर इनकेश बुक रोकड बही के डेबिट शेश की दशा में प्लस होगा पास बुक के अधिविकर्ष की दशा में माइनस होगा बैंक में जमा किये गए चेक अनाधरित होगा किन्तो रोकड बही में अनाधरन के प्रविश्टी नहीं किये गई चेक एक्सेप्टर पेड इन्टु बैंक एंडिशॉर्णर बाइब नो एंट्री पास इनकेश बुक फोर दिशॉर्णर रोकड बही के debit 6 की दशा में माइनस होगा पासबुक के credit 6 की दशा में प्लस होगा रोकड बही के अधिविकर्ष की दशा में प्लस होगा और पासबुक के अधिविकर्ष की दशा में माइनस होगा बैंक अधिविकर्ष पर ब्याद जो बैंक में लगाया गया पर रोकड बही में प्रविष्टी नहीं हुई Interest on bank overdrafts charged by the bank but not entered in cashbook रोकड बही के debit 6 की दशा में minus होगा Passbook के credit 6 की दशा में plus होगा रोकड बही के अधिविकर्ष की दशा में plus और Passbook के अधिविकर्ष की दशा में minus होगा Bank द्वारा भुकतान किया गया Bima premium रोकड बही के debit 6 की दशा में minus होगा Passbook के credit 6 की दशा में plus होगा रोकड बही के अधिविकर्ष की दशा में plus होगा और Passbook के अधिविकर्ष की दशा में minus होगा विन्योग पर ब्याज Passbook में लिखा गया रोकड बही में नहीं Interest on investment entered in Passbook but not entered in cashbook रोकडबही के डेबिट शेश की दशा में प्लस होगा पास्बुक के क्रेडिट की दशा में माइनस होगा रोकडबही के अधिविकरश की दशा में माइनस होगा और पास्बुक के अधिविकरश की दशा में प्लस होगा बिल के निवर्तन पर छूट को पास बुक में लिखा गया, रोकर बही में नहीं लिखा गया Rebate on Retiring of Bill entered in passbook but not in cashbook रोकर बही के debit 6 की दशा में plus होगा पास बुक के credit 6 की दशा में minus होगा रोकड भही के अधिविकर्ष की दशा में माइनस और पास्बुक के अधिविकर्ष की दशा में प्लस होगा ग्राहक द्वारा बैंक को सीधा भुकतान डारिक पेमिंट बाइ दे कस्टमर इंटु बैंक रोकड भही के डेबिट शेश की दशा में प्लस पास बुक के क्रेडिट शेश helps की दशा में माइनस, रोकड़ बही के अधिवकर्ष की दशा में माइनस और पास बुक के अधिवकर्ष की दशा में प्लस होगा। निरगमित किया हुआ चेक जिसका भुकतान हो गया किन्तु रोकड़ बही में लिखने से छूट गया। रोकडबही के अधिविकर्ष की दशा में माइनस होगा और पासबुक के अधिविकर्ष की दशा में प्लस होगा बैंक द्वारा सीधे प्राप्त राशी जिनकी रोकडबही में प्रविष्टी नहीं हुई रोकडबही के डेबिट शेष की दशा में प्लस होगा पासबुक क क्रेडिट शेश की दशा में माइनस होगा रोकड बही के अधिविकर्ष की दशा में माइनस और पास्बुक के अधिविकर्ष की दशा में प्लस होगा चेक इत्यादी जिनकी प्रविष्टी रोकड बही में डेबिट में की गई किन्तु बैंक भेजे ना जा सके चेक एक्से के अधिविकर्ष की दशाम में मायनस होगा बैंक से सीधे भुकतान जिसका रोकड़ बही में लेखा नहीं उआ Direct Payment From Bank Not Entered in Cash Book रोकड भाई के डेविट शेश की दशा में माइनस होगा Pass Book के Credit Shares की दशा में प्लस होगा Rोकड भाई के अदिविकर्ष की दशा में प्लस होगा और Pass Book के अदिविकर्ष की दशा में माइनस होगा निर्गमित चेक अनादरित हो गए और रोकड बही में अनादरन का लेखा नहीं हुआ रोकड बही के डेबिट शेश की दशा में प्लस पास बुक के क्रेडिट शेश की दशा में माइनस रोकड बही के अधिविकर्ष की दशा में माइनस और पास बुक के अधिविकर्ष की दशा में प्लस होगा पास बुक के नामे यानि विकलन पक्ष में कोई अशुद्य प्रविष्टी होने पर रोकड बही के डेबिट 6 की दशा में माइनस पास बुक के क्रेडिट 6 की दशा में प्लस पास बुक के रोकड बही के अधिविकर्ष की दशा में प्लस और पास बुक के अधिविकर्ष की दशा में माइनस होगा पास बुक के क्रेडिट पक्ष में अशुद्य प्रविष्टी होने पर रोकड बही के डेबिट शेश की दशा में प्लस पास बुक के क्रेडिट शेश की दशा में माइनस रोकड बही के अधिविकर्ष के दशा में माइनस और पास बुक के अधिविकर्ष की दशा में प्लस होगा वास्तों में दोनों के नियमों को जब हम compare करते हैं याने कि passbook और cashbook तो हमको जो difference देखने को मिलता है उसके कारण को हम समझ ले उसके प्रभाव को हम समझ ले तो अगर हमको plus minus का rule याद ना भी रहे तो भी हम bank समधान विवरंट बना सकते हैं जैसे कि एक उदाहरन के अधार पर हम देखते हैं कि 5000 रुपय का एक चेक राम को जारी किया जिसमें रोकर बही 5000 रुपय से कम हो जाएगी अब हमने राम को 5000 रुपय का एक चेक जारी किया तो जाहिर सी बात है जब हम राम को चेक देंगे तो रोकर पुस्तक से हम 5000 रुपे माइनस कर देंगे कि हमारे जो कैश जो था हमारे पास वो अब चला गया 5000 रुपे से वो कम हो गया लेकिन राम जो है वो बैंक समधान विवरन बनाने किती थी तक उसको पासबुक में उसको बैंक मिले जाकर प्रस्तुत नहीं करता है तो बैंक उसको हमारे अकाउंट से काटे गए उस पैसे को तो हमको तो यह लगेगा कि हमारे बुक्स ऑफ अपकाउंट से 5000 रुपे कम हो गया लेकिन राम ने उसको अभी तक बैंक में प्रस्तुत नहीं किया तो वहाँ पे पास से तो वह पासजार रुपय माइनस हुआ नहीं तो इस कंडिशन में फिर से पासबुक और कैश्बुक दोनों में डिफरेंस आ जाएगा तो ऐसे बहुत सारे आएवे होते हैं बहुत सारे चेक की प्राप्ति और निर्गमन की दशाएं होती है जब भूलवश या चल कपट की द्रिष्टी से या किसी अन्य कारण से चाहे वो बैंक की गलती हो या वैपारी की गलती हो किसी भी पक्षकार की गलती हो कुल मिलाकर होता यह है कि बैंक में पासबुक में जमा होती है अमाउंट रोकर बुक में लिखने भूल जाते हैं रोकर पुस्तक में लिख देते हैं पास्बुक में लिखना भोल जाते हैं कई दशाएं अगर हम इनको ध्यान से सोचें कि कहां पर धनराशी कम हुई है और कहां पर बढ़ रही है तो उसकी आधार पर हम बहुत आसानी से बैंक समधान विबरन बना सकते हैं